खबर गया जिले से है, जहां मानपुर प्रखंड के ननौक पंचायत ग्राम नौधरिया में आयुष्मान भारत स्वास्थ्य केंद्र में ताला लटकता रहता है। महीनों में एक दो बार खोलकर खाना पूर्ति की जाती है। पंचायत के लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। एक तरफ बिहार के स्वास्थ्य मंत्री अस्पताल का औचक निरीक्षण कर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में हो रहे इलाज का समाचार लेते हैं, तो दूसरी ओर गया के कई ग्रामीण स्वास्थ्य केंद्रों में स्टाफ की लापरवाही से समयानुसार ताला नहीं खुलता है। आए दिन मरीजों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
महीना में एक आध दिन खुल गया तो बहुत है।
तो यहाँ गांव के लोग कहाँ इलाज कराते हैं?
गांव के बाहर जाते हैं, बाहर प्राइवेट बहुत है।
महीना में कै बार खुलता है?
एक बार।
एक बार।
हाँ।
मैंने
शिकायत कहीं करते हैं आप लोग?
शिकायत तो बहुत जगह किया गया है, लेकिन कोई सुनने वाला है नहीं।
मैंने दूजों के चांद से बदतर है ये अस्पताल, है ना?
हम्म, बहुत उससे भी ज़्यादा है।
आप लोग को बहुत परेशानियाँ होता होगा रात बिरात में।
बहुत परेशानी होता है, बहुत परेशानी, बहुत।
बोलते हैं कि जाओ जहाँ जाना है जाइए।
ये बोलते हैं जहाँ जाना है जाओ, कोई दिक्कत नहीं हमको।
कौन बोलता है?
यहाँ जो आती है एन एम, जहाँ जाना है जाओ, कोई दिक्कत नहीं हमको, कोई दिक्कत नहीं।
अच्छा, नहीं दिक्कत है। क्या नाम आपका?
मेरा नाम गौरव कुमार पांडे हुआ, नौधरिया।
कहाँ रहते हैं?
बोलते हैं जिनको जहाँ जाना है जाइए, हमको कोई तरह के दिक्कत नहीं होगा। तब हम लोग भी रहते हैं, तब अगर बर बीमार आदमी पड़ा बाहर में काफ़ी रोड पे मेडिकल है, जाके दिखवाते हैं, दिखवा के आ जाते हैं। यहाँ तो सरकारी सुविधा कोई है नहीं।
अरे सरकार कहती है कि हर क्षेत्र में प्रखंड के स्तर पर हम लोग आयुष्मान भारत के द्वारा छोटी छोटी उप स्वास्थ्य केंद्र खोले हैं ताकि लोगों को सहायता मिले।
जब जब कोरोना कोरोना का सुई यहाँ पड़ने लगा, उस समय सबसे लास्ट में नौधरिया स्वास्थ्य केंद्र में सुई आया।
हाँ।
उस समय भी सुई यहाँ जब भीड़ जुटने लगा, काफी नौ, नौधरिया है काफ़ी बड़ा गांव, जब भीड़ जुटने लगा सुई दस बीस गो के पड़ा, इक्कीस गो के सुई पड़ा।
तो बंद कर दिया गया।
उस समय हम ही रजिस्टर लिख रहे थे, सुई खत्म हो गया, पूरा हंगामा होने लगा। उस समय भीड़ हम लोग ग्रामीण जनता सब मिलकर भीड़ को संभाले, भीड़ को चलाएं कि कल पड़ेगा परसों पड़ेगा। लेकिन यहाँ का एनएम जो है अपने तो सरकार काफ़ी पे, पेमेंट दे रही है, फोर व्हीलर से आते हैं आराम से जाते हैं।
तो अभी बीमार कोई पड़ जाएंगे यहाँ नौधरिया के लोग।
अभी बीमार पड़ जाएगा तो इसका सुविधा यही है कि बगल के गांव से टेम्पू लाएंगे, चाहे अपना बाइक रहेगा लेके हम लोग गया भागेंगे।